हेलो फ्रेंड्स, मैं एकता आपका अपने चैनल पे स्वागत करती हूँ। अब मेहमान आपके दीवाने हो जाएंगे जब इस तरह की आप उनको मिठाई खिलाएंगे। बहुत ही स्वादिष्ट और बहुत ही मुंह में घुल जाने वाली ये मिठाई है और बहुत ही आसानी से आप इसे घर पे बना सकते हैं। तो ये मिठाई मैंने बनाया है गेहूं के आटे से। एकदम मुंह में घुल जाने वाली ये पेड़े होते हैं।
है। तो चलिए बनाते हैं टेस्टी हेल्दी गेहूं के आटे की मिठाई। तो इस मिठाई को बनाने के लिए मैंने बताया था मैं गेहूं का आटा ली हूँ और एक बड़े कटोरी मैंने गेहूं का आटा लिया है और एक छोटी कटोरी मैंने मैदा लिया है। तो ये देखिए, इस कटोरी से, जिस कटोरी से मैंने मैदा लिया है उसके मैंने तीन कटोरी मैंने गेहूं का आटा लिया है। तो सबसे पहले देखिए, यानी कि पूरा चार कटोरी मैंने आटा लिया है। तो ये देखिए, ये कांच का बाउल है। कोई भी मेज़रमेंट आप करिएगा एक छोटे बाउल से, तो उसका एक कटोरी आप मैदा लीजिएगा, उसी के तीन कटोरी आप गेहूं का आटा लीजिएगा। तो ये अनुपात आपका होना चाहिए। तो देखिए, मैंने मैदे को अच्छे से छान लिया है और अब मैं ये जो गेहूं का आटा है इसको मैंने धीरे धीरे से करके थोड़ा थोड़ा करके आपको गेहूं के आटे को छान लेना है। बहुत ही टेस्टी मिठाई बनती है, आप ज़रूर ट्राई करिएगा। तो ये देखिए, ये अब मैं गेहूं के आटे को छान ली हूँ। तो अब हम आगे के प्रोसेस में चलेंगे। गैस पर मैंने देखिए कढ़ाई रख दिया है और इसमें आपको जितना, जिस बाउल से मैंने मैदा लिया था उसी बाउल से पूरा फुल बाउल आपको घी ले लेना है। ये देसी घी में बनेगा तभी ये मिठाई बढ़िया बनेगी। तो ये देखिए, अब मैं आटे को धीरे कर धीरे कर से डाल दूँगी। तो ये देखिए, मैंने आटे को डाल दिया है और बहुत ही मध्यम आंच पे इस मिठाई को बनाते समय एक चीज़ का ध्यान रखना है कि इसको बहुत ही मध्यम आंच में भुनना है, ताकि इसका कलर भी मतलब एकदम जले ना और ये बहुत ही टेस्टी मिठाई बने। बहुत ही सस्ती और बहुत ही हेल्दी मिठाई बनती है, आप ज़रूर ट्राई करिएगा। तो ये देखिए, इस तरह से हमको भुनना है। तो देखिए, मैं इस तरह से इसको भुनूँगी। बहुत ही मध्यम आंच पे भुनना है। सारी जो मिठाई बनाने का यही है कि जितना अच्छा इसका आटा सिका रहता है तो उतनी बढ़िया मिठाई बनती है। तो इस मिठाई में ना ही मैं मिल्क पाउडर डालूँगी, ना ही मावा डालूँगी, फिर भी ये मिठाई बहुत ही टेस्टी बनेगी। तो इसलिए आप पूरा वीडियो लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। तो देखिए, एक चीज़ और होता है, जब ये आप इसको गेहूं के आटे को छान लेते हैं ना, तो बहुत ही अच्छे से कहीं भी गुठलियाँ नहीं पड़ती हैं और बहुत ही अच्छी ये मिठाई बनती है। तो ये देखिए, इस तरह से हम इसको भुनेंगे। पूरा इसका भुनने में काफ़ी समय लगता है।
तो अब देखिए इस आटे में से बहुत ही हल्की सी महक आने लगी है, यानी कि ये नीचे से सिकना चालू हो चुका है। और देखिए अगर आप बाहर का जो खोआ मावा लेते हैं उसमें काफ़ी मिलावट होता है, तो आप इस तरह की भी मिठाई बच्चों को बना के दीजिए, बहुत ही हेल्दी होता है। घी आपको पता है कि काफ़ी हेल्दी होता है। और अगर आप इसमें से थोड़ा सा जैसे मैदा मतलब आप नहीं डालना चाहते हैं तो ऐसे भी बनाइए, फिर भी ये मिठाई बहुत ही टेस्टी बनेगी। तो इधर देखिए मैं इसकी चाशनी बना रही हूँ। चाशनी बनाने के लिए मैंने उसी बाउल से एक कटोरी मैंने चीनी लिया है और अब इसी बाउल से मैं दूध लूँगी। सारा मेजरमेंट मैं इसी बाउल से की हूँ। तो देखिए मैं इसमें दूध डाल दे रही हूँ और इसको बहुत ही अच्छे से इसको पकाना है। तो अब देखिए ये चीनी अच्छे से इधर घुल रही है और अब हम इसको गैस का फ्लेम मैं एकदम लो कर दूँगी। और ये देखिए मैंने गैस का फ्लेम लो कर दिया है और इधर ये आटे को लगातार आपको चलाते रहना है। तो ये आटे को चलाते हुए चार से पाँच मिनट हो चुके हैं पूरा और अभी और भी हमको इसको भुनना है। तो ये देखिए ये लगातार आपको चलाते रहना है, गैस का फ्लेम एकदम लो रखना है। इस मिठाई को बनाने में आटा की सिकाई बहुत ही अच्छे से होती है। तो देखिए अब आपको दिख रहा होगा कि ये इधर चाशनी भी पक रही है और इस चाशनी को हमको एक तार की चाशनी बनानी है। तो ये देखिए इसको चलाते हुए हमको एक तार की चाशनी बनानी है, इतना हमको इस पकाना है। तो देखिए अभी ये चिपचिपा रहा है, लेकिन अभी एक तार की चाशनी नहीं बनी है, इसको अभी हमको और पकाना है। तो देखिए अब ये इसको हम चेक कर लेंगे कि एक तार की चाशनी बनी है कि नहीं। तो ये एक तार की चाशनी बन चुकी है और इधर हम आटे को सेक लेंगे। तो बहुत ही अच्छी अब महक आ रही है आटे को सेकने से और इसको हमको अभी और भुनना है। इसका बस आपको एक चीज़ का ध्यान रखना है कि इसका जो कलर है वो एकदम मतलब डार्क ब्राउन ना हो। तो देखिए ये इधर सिक रहा है और ये चाशनी भी एकदम रेडी हो चुकी है। और अब हम इसको गैस का फ्लेम बंद कर देंगे। टोटल इसको भुनने में मुझे पंद्रह मिनट लगे हैं। अब मैं इसमें चाशनी मिलाऊँगी। तो पंद्रह मिनट एकदम लो फ्लेम पे मैंने भून लिया है और अब मैं इसकी जो एक तार की चाशनी बनाई हूँ इसको मिला दूँगी। तो देखिए इस समय भी मैं गैस का फ्लेम एकदम लो रखी हूँ और लो फ्लेम में हमको इसको बहुत ही अच्छे से चला लेना है। लगातार आपको चलाते रहना है क्योंकि ये आटा है तो अच्छे से चाशनी को सोख लेगा। तो ये देखिए इस तरह से फटाफट आपको यहाँ पर देखिए आपको हाथों में तेज़ी रखना है, फटाफट आपको इसको चलाते रहना है।
और बहुत ही जब ये चीनी अच्छे से एकदम मिल जाएगी, यानी कि परफेक्ट डो बन जाएगा, तो देखिए जब आप देख लीजिएगा कढ़ाई में पूरा नीचे से घी जब छूट जाएगा तो यानी कि ये डो एकदम परफेक्ट हो चुका है और तुरंत ही आपको इसको एक प्लेट में ट्रांसफ़र कर देना है। तो देखिए मैं तुरंत ही इसको एक प्लेट में ट्रांसफ़र कर दे रही हूँ। तो जब ये हल्का सा गर्म ही रहेगा तो आपको तुरंत ही इसके डो के लेके मिठाई बनानी है, तभी ये मिठाई अच्छी बनती है। तो कुछ चीज़ों का आपको ध्यान रखना है, ये हल्के गर्म में ही फटाफट आपको सारी मिठाई बनानी पड़ती है और नहीं तो अगर ये टाइट हो जाएगी तो उतनी बढ़िया इसका पेड़ा नहीं बनेगा। तो आप इसको इसको चाहें तो आप इसका बर्फ़ी भी जमा सकते हैं, वो भी बहुत ही बढ़िया बनेगी। तो ये देखिए मैं इस तरह से गोल गोल पेड़े के शेप में बना के इसके बीच में मैं टूटी फ्रूटी डाल दी हूँ। तो आप चाहें तो इसमें ड्राई फ्रूट भी डाल सकते हैं, पिस्ता डाल सकते हैं, जो आपके पास चीज़ अवेलेबल हो आप वो डाल दीजिए। बहुत ही टेस्टी और बहुत ही सस्ती मिठाई बनती है, बिना मावा मिल्क, बिना मिल्क पाउडर।
तो देखिए बहुत ही स्वादिष्ट ये पेड़े बने हैं, बहुत ही मुँह में घुल जाने वाले पेड़े बने हैं। तो अगर आप इस तरह से मेहमानों को खिलाएंगे तो वो आपकी तारीफ़ें करते नहीं रुकेंगे कि ये इतने स्वादिष्ट पेड़े बने हैं। तो ये देखिए अब हम इस पेड़े को आपको तोड़ के भी दिखाएंगे कि ये ऊपर से और अंदर से कितने सॉफ्ट हैं। और ये देखिए एकदम सॉफ्ट मुंह में घुल जाने वाले ये पेड़े बने हैं। तो आप भी एक बार इस तरह से ज़रूर ये गेहूं के आटे के पेड़े बनाइए, बहुत ही स्वादिष्ट और बहुत ही हेल्दी और एकदम टेस्टी होते हैं। अब मेहमान इस स्वादिष्ट मिठाई के दीवाने हो जाएंगे और उन्हें पता भी नहीं चलेगा कि ये जो स्वादिष्ट मिठाई है गेहूं के आटे के बने हैं और बहुत ही टेस्टी एकदम मुंह में घुल जाने वाले ये स्वादिष्ट पेड़े होते हैं, बिना मावा के बिना खोए के बनते। I hope कि आपको स्वादिष्ट मुंह में घुल जाने वाले पेड़े की रेसिपी ज़रूर पसंद आई होगी। फ्रेंड्स अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thank you friend.